Reference to the context from the story The Beloved Charioteer. तो इस स्टोरी में कुछ इंपॉर्टेंट लाइंस और पैसेजेस हैं, वो किस संदर्भ में बोले गए हैं, उनकी क्या इंपॉर्टेंस है, आइए समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले देखते हैं how innocent she is in spite of her age, her education, her marriage and her child. तो यहाँ पर बात की गई है आरती के बारे में और नैरेटर जो अजी है, आरती की मदर, वो बता रही है अपनी बेटी के बारे में कि मेरी बेटी जो है कितनी इनोसेंट सी है, कितनी मासूम सी है, हालांकि वो अब बड़ी हो गई है, एजुकेटेड भी है, शादी हो चुकी है, उसकी अपनी एक बेटी भी है। तो फिर डिस्पाइट दिस उसके जो एक्सपीरियंसेस हैं वो इतने ज़्यादा नहीं हैं। और यहाँ पर एम्फेसाइज किया गया है कि ये जनरेशन का गैप होता है, हालांकि वो दोनों अपनी लाइफ में डिफरेंट चैलेंजेस फेस कर रहे हैं। अजी भी अपनी लाइफ में दुखी है, चैलेंजेस फेस कर रही है, और दूसरी तरफ आरती भी दुखी है अपनी लाइफ में, वो भी इस तरीके से चैलेंजेस फेस कर रही है। तो पर उनके एक्सपीरियंसेस में काफ़ी जनरेशन का गैप है। This is another kind of growing up when you see your parents as people. जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो अपने पेरेंट्स को वो एक अलग ढंग से लेते हैं, अलग ढंग से समझते हैं। The narrator hints at a rite of passage where children start to perceive their parents not just as caregivers. जब बच्चे छोटे होते हैं तो बच्चों को लगता है भी माँ बाप तो सिर्फ हमारा ख्याल करने के लिए हैं और यह बहुत बढ़िया ज़िंदगी है, यही जीवन में बहुत अच्छा है। But as individuals with their own flaws and struggles. जब वो छोटे होते हैं वो कभी भी ये एहसास नहीं करते हैं कि पेरेंट्स की भी दिक्कतें होती हैं, उनमें भी कमियां होती हैं, उनको भी संघर्ष करना पड़ता है। और इन सारी बातों का एहसास तभी होता है उनको जब वो ग्रो अप हो जाते हैं, बड़े हो जाते हैं। I scarcely dare to breathe, I was so terrified of disturbing him. तो यहाँ पर नैरेटर जो अजी है वो अपनी लाइफ के बारे में बता रही है। This line underscores the narrator's fear and subservience to her husband. अजी कह रही है कि मैं हमेशा डरती रहती थी और हमेशा मैं अपने पति की सेवा करती थी, यही मेरे से उम्मीद किया जाता था। Highlighting the oppressive nature of their marital relationship. उनके शादीशुदा जीवन में किस तरीके से उसका दमन होता था, तो यहाँ पर वो अपने आप खुद बयां कर रही है कि वो खुद टेरिफाइड रहती थी और ये इस तरीके से डिस्टर्ब्ड रहती थी। I must always be available she said. यहाँ पर भी नैरेटर जो अजी है वो बता रही है वे किस तरीके से उससे उम्मीद की जाती थी कि उसके हमेशा रेडी रहना चाहिए। The narrator recalls being told by her mother in law. तो वो रिकॉल कर रही है अपनी मदर इन लॉ के डायलॉग को about her duties as a wife. जैसे वो इसको कहती थी भी तुम्हारा पत्नी होने के नाते क्या कर्तव्य है। Emphasising the stringent expectations and norms of the society they lived in. एक तो जो पतियों की एक्सपेक्टेशंस होती हैं उसकी सख्ताई से पालना करनी चाहिए पत्नियों को, और इसके अलावा जो सोसाइटी जिसमें रह रहे हैं उनके सारे नियमों को, नॉर्म्स को पालना करनी चाहिए सभी लेडीज को। When he wanted me he said come here and I went, and when he finished if I didn't get out of his bed fast enough he said you can go and I got out. तो यहाँ पर फिर बता रही है ये अजी भाई किस तरीके से उसका रिलेशन अपने पति के साथ था। द नरेटर, क्योंकि वो नरेटर है, प्रोटैगनिस्ट है अजी, वो बता रही है डिस्क्राइब्स द इमोशनल डिस्टेंस, वो इमोशनली अपने पति से जुड़ी हुई नहीं थी, काफ़ी उनमें गैप था, अंडरस्टैंडिंग नहीं थी। And coldness in her marital relationships, उनका जो शादीशुदा जीवन था वो बिल्कुल भी सौहार्दपूर्ण नहीं था, it was cold. Where she was merely an object to fulfil her husband's desires, सिर्फ एक इसकी वैल्यू एक वस्तु जैसे थी और जिसका मकसद था अपने पति की डिजायर्स को फुलफिल करना। But I am like a river in the monsoon, nothing can control me now. अब वो उसके इमोशंस इतने ज़्यादा हैं, वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पा रही, और यहाँ पर कह रही है the outpouring of suppressed emotions, उसकी सारे दुनिया भर के जो इमोशंस थे, सारे जीवन के जो दुख दर्द थे, अब उनको वो कंट्रोल नहीं कर पा रही है, सप्रेस नहीं कर पा रही है, उनको व्यक्त करती है। And memories from the narrator, जो भी उसकी पुरानी मेमोरीज हैं, after years of holding back she can no longer contain her feelings. अब वो अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल नहीं कर पा रही है, वो ऐसे फ्लो कर रही हैं जैसे मानसून में रिवर फ्लो करती है, बहुत ज़्यादा पानी बहता है रिवर में, ठीक इसी तरीके से इसके आंसू भी बहुत ज़्यादा बह रहे हैं, ये बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रही है क्योंकि सारी उम्र बहुत ज़्यादा दुखी रही है। Until then I had hoped that one day he would say he was pleased with me. तो ये इन लाइनों का मतलब है कि वो नैरेटर कह रही है, जैसे यहाँ देखते हैं, this highlights the narrator's life long desire, उसकी सारी उम्र ये इच्छा रही फॉर अफर्मेशन, भाई उसका पति उसे स्वीकार करेगा, उसको मान्यता देगा, from her husband which she never received. Actually उसके पति ने उसकी कभी भी प्रशंसा नहीं की, उसको कभी भी वैल्यू नहीं दी, तो इस तरीके से कोई उसकी वैलिडेशन कभी नहीं हो पाई। और ये इसलिए कह रही until then I had hoped, वो हमेशा उम्मीद करती रही भाई कभी तो वो कहेगा he was pleased with me, मतलब मेरे साथ वो खुश है, परंतु ऐसा मौका, ऐसा क्षण कभी भी नहीं आया उनकी मैरिड लाइफ में। And that day I envied you my own daughter. अब यहाँ पर अजी कह रही है मैं अपनी बेटी आरती से ही जेलसी करने लगी। The realization of the bond her husband shared with their daughter.
और ये जो डॉटर मीन्स आरती, आरती का अपने पति माधव के साथ जो बॉन्डिंग थी विच शी नेवर एक्सपीरियंस्ड, जो अजी ने अपने पति के साथ कभी भी ऐसा बॉन्डिंग अनुभव नहीं की थी, leading to a complex mix of jealousy and sadness. एक तो बड़ी ही ईर्ष्या सी होने लग जाती है, भी मैं तो अपनी ज़िंदगी में बिल्कुल खुश रही नहीं, मेरे जीवन में ऐसा अच्छा क्षण कभी नहीं आया, और वो उदास भी हो जाती है। तो ये एनवी इस करके उसके माइंड में इस तरीके की एक बार फीलिंग आ जाती है और उसे समझ नहीं आता मैं अब क्या करूँ और क्या कहूँ। And when he died I felt like Preeti does when school is over and the bell rings. तो यहाँ पर जिक्र किया गया है जब अजी के हस्बैंड की डेथ हो जाती है और वो कहती है अजी, द नैरेटर जो कि नैरेटर है, compares her relief at her husband's death to the relief a child feels when school ends. तो जैसे स्कूल की छुट्टी होती है और बच्चे को राहत मिलती है, अभी छुट्टी होगी, फ्रीडम मिल गई, ठीक इसी तरीके से जब नैरेटर के हस्बैंड की डेथ होती है तो उसे भी उसी तरीके से राहत मिलती है जैसे बच्चे को स्कूल की छुट्टी के बाद मिलती है, indicating the burdensome nature of their relationship, जिससे हमें पता लगता है कि वास्तव में वो काफ़ी बोझ में थी, परेशान थी, दुखी थी अपने शादीशुदा जीवन में। We look at each other and she is looking at me as if she has never seen me before. तो ये बात तब की है जब अजी अपनी बेटी आरती को अपने सारे दुखों को बताती है कि किस तरीके से सारा जीवन वो दुखी रही। A pivotal moment when Aarti starts to truly see her mother. तो एक अपने आप में ये मुख्य मोमेंट है, क्षण है जब आरती अपनी मदर को इस तरीके से देखती है, क्योंकि अब उसने अपने सारे दुखों का वर्णन किया है आरती को, possibly realising the sacrifices and challenges she faced, जो उसने जीवन में जितने बलिदान किए, जितने चैलेंजेस फेस किए, तो वो सारे जैसे बताती है। तो ये अपने आप में एक मार्मिक, एक टर्न देने वाला स्टोरी को ऐसा मोमेंट है जिसमें बहुत सारा चेंज आता है दोनों की इमोशंस में। But what my heart shrivels at the thought if she does not like what she sees. तो यहाँ पर अजीब बता रही है भी जैसे मैंने अपने सारे दुखों को अपनी बेटी आरती को बताया और मुझे डर लग रहा था कि उसका क्या इम्पैक्ट उसके ऊपर पड़ेगा। The vulnerability of the narrator, उसकी जो अपनी कमजोरी थी, अपने इमोशंस को रोक नहीं पाई, उसने अपनी बेटी को बताए। After revealing her life's painful truths, अपने उसकी लाइफ के जो पेनफुल ट्रूथ्स थे उसने सारे रिवील किए अपनी बेटी आरती को। She fears her daughter's judgement, भी पता नहीं वो अब किस ढंग से लेगी, उसको अपनाएगी, उसको अच्छा लगेगा, मीन्स मेरा मतलब मेरे साथ सहानुभूति रखेगी या कोई और रिएक्शन देगी, तो इस करके वो बड़ी घबरा रही है और इसलिए कहते हैं my heart shrivels at the thought if she does not like what she sees. जैसे उसे ये सारी बातों को पता लगेगा तो वो फिर कैसे रिएक्ट करती है।
Azi, I am home, where are you? तो ये बात प्रीति कह रही है। द यंगर जनरेशन जो कि यहाँ पर बच्ची है, कॉल्स आउट, बुलाती है, bridging the past and present and introducing hope and continuity despite the traumatic revelations. हालांकि अजी अपनी लाइफ में काफ़ी परेशान थी, उधर से आरती भी परेशान रहती है। एक प्रीति एक ऐसा सहारा है जो कि कोशिश करती है कि उनको प्रेजेंट में लेके आती है, अपने पास्ट के दुखों को बुलवाने की कोशिश करती है। तो इस तरीके से वो एक होप बनकर आई हुई है और हालांकि उनके जो पास्ट है बहुत ही ज़्यादा दुख भरा रहा है। Thank you.